नमस्कार, मैं हूँ प्रखर प्रकाश मिश्रा, आप देख रहे हैं क्रॉस फायर। क्रॉस फायर में हमारे साथ एक खास मेहमान भारतीय जनता पार्टी से मौजूद हैं। भारतीय जनता पार्टी की युवा सोच के साथ साथ रणनीति बनाने में माहिर हैं और ये माना जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के इंटेलेक्ट सेल में इनकी बात कोई टालता नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर SUDHANSHU TRIVEDI की। आपका बहुत बहुत स्वागत है। सुधांशु जी, किस तरह की रणनीति अपनाई जा रही है कि युवा आपके साथ चले और ये कह रही है कांग्रेस कि युवा आपके साथ नहीं जाएगा, चाहे आप नरेंद्र मोदी के रोल मॉडल को कितना भी दिखाइए?
युवा चाहता है कि जो बातें की जाएँ वो सिर्फ बातें ना हों, बल्कि यथार्थ में धरती पर दिखाई पड़े। पिछले कुछ वर्षों में भारत की राजनीति में सबसे बड़ी समस्या क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी की आई है, विश्वसनीयता का संकट आया। परंतु भारतीय जनता पार्टी, उसकी तमाम सरकारों और श्री नरेंद्र मोदी ने पिछले 10-12 वर्षों में करके दिखाया है। इस समय देश में विकास की दर क्या है? 5% से कम है। लगभग सभी भाजपा शासित राज्यों की विकास दर लगभग 10% के आसपास रही है। तो ये चीज जब युवा को दिखाई पड़ती है, दूसरी चीज, आप विजन क्या सामने रख रहे हैं? बाकी लोग कहें कि साहब हम ये करके दिखाएँगे, तो आपको पर्याप्त मौका मिला, आपने क्या करके दिखाया? हमने करके भी दिखाया। हम एग्रीकल्चर की फील्ड में एक पूरा कंट्री का एक एग्रीकल्चर पूल होना चाहिए, कहां पर कितनी फसल उगानी है और हमारी जो जमीन है किसान को पता होगा इसमें कौन सी फसल कितनी उगाई जा सकती है, उसको टेक्नोलॉजी के आधार पर बिल्कुल मैप करके बताया जा सकता है। तो यह विजन भी है और यह करके भी दिखाया है। गुजरात भारत का एकमात्र राज्य है जहां सारे किसानों के पास सॉइल कार्ड अवेलेबल है।
अगर किसान खुशहाल है तो फिर गुजरात के अंदर किसानों ने आत्महत्या क्यों की? 800 तक का आंकड़ा आप बताते हैं, जबकि केजरीवाल 5000 से ऊपर ले जा रहे हैं।
देखिए, केजरीवाल जी जब गुजरात के दौरे पे गए तो उन्होंने कहा कि यहां 10 सालों में 800 किसानों ने आत्महत्या की है। दिल्ली आए 3 दिन के बाद उन्होंने कहा 5800 किसानों ने आत्महत्या की। भाई ये कुछ चंद दिनों के अंदर 5000 का आंकड़ा कैसे बढ़ गया? गुजरात सरकार ने इस बारे में अपना लिखित बयान जारी करके कहा है कि पिछले 10 सालों में केवल एक किसान ने आत्महत्या की है।
हकीकत क्या है? और जिस गुजरात मॉडल की आप बात करते हैं उसको हरियाणा सरकार के भूपेंद्र सिंह हुड्डा कहते हैं अगर ये मॉडल पूरे देश में लागू किया गया तो महँगाई ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ेगी, डीजल के दाम भी बढ़ाने पड़ेंगे और जो हम किसानों को सस्ती बिजली दे रहे हैं वो भी हम नहीं दे सकेंगे।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी क्या कहते हैं, केजरीवाल जी क्या कहते हैं, सभी लोग हमारे राजनीतिक विरोधी हैं, ये अपना अपना मत रखने को स्वतंत्र हैं। मैं सिर्फ 3 उदाहरण देता हूं। भारत सरकार तो नरेंद्र मोदी जी की बहुत बड़ी आलोचक है। मगर भारत सरकार के प्लानिंग कमीशन ने जो अपना डाटा जारी किया, आपको याद हो इंदिरा गांधी का एक बड़ा ही स्वर्णिम प्रोजेक्ट होता था ट्वेंटी पॉइंट इंप्लीमेंटेशन प्रोग्राम, बीस सूत्रीय क्रियान्वयन कार्यक्रम।
कार्यक्रम।
उसके बारे में हर साल केंद्र सरकार रैंकिंग करवाती थी कि कौन राज्य उसमें सबसे आगे आ रहा है। 2010 के बाद उन्होंने वो रैंकिंग करानी ही बंद कर दी, क्योंकि लगातार भाजपा शासित राज्य ही उसमें अव्वल आ रहे थे। और 2010 में आखिरी बार जब उसकी रैंकिंग हुई है तो गुजरात उसमें नंबर वन आया है। 2008 में राजीव गांधी फाउंडेशन ने गुजरात सरकार की भूरी भूरी प्रशंसा की। राजीव गांधी फाउंडेशन कोई भाजपा संघ परिवार का तो फाउंडेशन है नहीं, वो तो पूरी तरह गांधी परिवार का फाउंडेशन है। 2011 में वो अमेरिका जो कि श्री नरेंद्र मोदी को वीजा देने को तैयार नहीं है, यानी हम कतई नहीं मान सकते कि उससे हमारे मधुर संबंध है, बल्कि खराब ही संबंध माने जा रहे हैं। और उस यूएस की कांग्रेस की, यानी अमेरिकी संसद की जो रिसर्च रिपोर्ट है, उसने न सिर्फ शानदार सफलता के लिए उनकी प्रशंसा की है, बल्कि यह शब्द प्रयोग किया है कि इज अनकरप्टेबल.
आपने एक बात कह दी कि वो भ्रष्टाचार रहित हैं, लेकिन उन्हीं की कैबिनेट के एक मंत्री बेल के ऊपर बाहर हैं, दूसरे को उन्होंने रखा हुआ है जिन्होंने 400 करोड़ का मछली पालन में घोटाला कर दिया।
यह बात सही है कि उनके एक मंत्री के ऊपर एक आरोप था, परंतु उस विषय में उनको कोर्ट से राहत मिली हुई है, वो मैटर पेंडिंग चल रहा है, जब उसमें अंतिम निर्णय आएगा उसके अनुसार कार्रवाई की जाएगी।
कांग्रेस यही तो कह रही है, कहते हैं भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन देने की बात, देश से खत्म करने की बात, लेकिन इसके बावजूद भी भ्रष्टाचारी लोगों को साथ में रखते हैं।
कांग्रेस यदि यह बात कहती है तो यह बात बहुत हास्यास्पद प्रतीत होती है। शीर्ष पर क्या स्थिति है, और कांग्रेस में तो कांग्रेस के सर्वोच्च परिवार के ऊपर ही कितनी उंगलियाँ उठती हैं। सीधे उन्होंने जमीन ले ली और एक नहीं कितने ही करोड़ रुपए के घोटाले हुए। बताइए, कोयला आवंटन में प्रधानमंत्री कार्यालय की संलिप्तता सीधे, और उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय को गलत हलफनामा देकर गुमराह करने का प्रयास, और उसके बाद तीसरी बात, जब कोर्ट ने कहा कि हम जाँच करना चाहते हैं, सारी फाइलें दे दो, तो कहते हैं फाइलें खो गई। अब इस तरीके की पृष्ठभूमि सर्वोच्च स्तर पर
तो राहुल गांधी तो सीधे कह रहे हैं कि मैं तो लाना चाहता हूँ, विधेयक आप पारित नहीं होने देते हैं। हमने तमाम बार कोशिश की, कांग्रेस कहती, लेकिन बीजेपी ने साथ नहीं दिया, इसलिए भ्रष्टाचार के खिलाफ हम बड़े विधेयक पास नहीं करा पाए, हालाँकि आरटीआई हमने दी।
भ्रष्टाचार के लिए भारतीय जनता पार्टी की जो प्रतिबद्धता है वो अनपैरेलल है। सबसे पहली सरकार कौन सी थी जो जन लोकपाल विधेयक लेके आई? वो उत्तराखंड की जनरल खंडूरी की सरकार थी। और मैं याद दिलाना चाहता हूँ, पिछली सरकार के समय में सांसदों को अपनी संपत्ति घोषित करने की बाध्यता, और अपनी ही नहीं अपने पति या पत्नी की भी संपत्ति साथ में घोषित करने की बाध्यता कानून कौन लाया? हम लाए थे, भारतीय जनता पार्टी की सरकार लाई थी।
आपको याद हो राज्यसभा के चुनावों में खरीद फरोख्त बहुत होती थी। ट्रांसपेरेंट ओपन वोटिंग करने की व्यवस्था किसने शुरू की थी? हमने शुरू की थी।
केजरीवाल कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो, एक ही थैली के ये चट्टे बट्टे हैं, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। ये आरटीआई को क्यों नहीं राजनीतिक पार्टियों के ऊपर लगने देते हैं? मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी हो, कम्युनिस्ट पार्टी हो, वो तो कहती है आना चाहिए, लेकिन आप लोग नहीं बताते, और जो पैसे आपको मिलते हैं वो क्यों ना जनता पूछे।
आर्थिक पक्ष पर निश्चित रूप से जनता को जानने का हक है कि किस पार्टी को कहां से पैसा मिल रहा है और कैसे वो खर्च किया जा रहा है। और इस बारे में चुनाव आयोग को हर साल ब्यौरा दिया जाता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दिया जाता है और कोई भी प्रश्न या पूरक प्रश्न हमसे चुनाव आयोग पूछ सकता है। तो आरटीआई के हम दायरे में हैं आर्थिक पक्ष में चुनाव आयोग के माध्यम से। उसके बाद भी यदि सीधे लाना है, किन किन विषयों के ऊपर लाना है, अब क्या यह संभव है कि हम राजनीतिक विषयों के ऊपर भी आरटीआई हो सकती है क्या? क्या यह बात व्यवहारिक होगी? यदि कोई आरटीआई लगा के पूछेगा कि साहब आपके यहां राष्ट्रीय अध्यक्ष जीवन पर्यंत क्यों रहता है, आपके यहां राष्ट्रीय अध्यक्ष को कभी बदल, कोई कार्यकाल निर्धारित ही नहीं है और उन्हीं का पुत्र या पुत्री ही क्यों होती है, जब दूसरे दलों से पूछा जाएगा तो उनके लिए समस्या ज्यादा है।
और आप कहते हैं कि मोदी ही हैं जो पूरे देश को बेहतर कर सकते हैं। स्थिति यहाँ तक आ गई कि राजनाथ सिंह जब ट्वीट करते हैं कि बीजेपी सरकार आनी चाहिए और अभी से हर जगह कैंपेन है मोदी सरकार, और ये कहा जा रहा है, इस तरह की चीज़ें आ रही हैं कि मोदी का कद बीजेपी से भी बड़ा हो गया है।
देखिए, जब हमने श्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री का कैंडिडेट प्रोजेक्ट किया तो निश्चित रूप से वो पार्टी के शीर्षस्थ नेता हो गए और जो सरकार बनेगी वो उन्हीं के नेतृत्व में बनेगी, तो निश्चित रूप से वह सरकार भी उन्हीं के नाम पर कही जाएगी। अब रही बात इसकी कि जो हम दूसरा विषय कहते हैं, जहां तक भारतीय जनता पार्टी का प्रश्न है, भारतीय जनता पार्टी एकदम एक संगठित संगठन के अनुशासन में चलने वाली, व्यवस्थाओं में चलने वाली पार्टी है। और श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी, क्या कभी आपको वो उदाहरण याद है जैसे कांग्रेस में राहुल गांधी जी ताल कटोरा स्टेडियम में खड़े होकर कांग्रेस के अधिवेशन में आदेशात्मक शैली में बोलते हैं प्रधानमंत्री को कि तीन सिलेंडर दे दिया जाना चाहिए, जैसे किसी जमाने में राजे महाराजे आदेश दिया करते थे, और सरकार तुरंत उसको फॉलो करती है। वो बैठकर अध्यादेश फाड़ देते हैं और उसके बाद सरकार तुरंत उसके हिसाब से बदल जाती है। महाराष्ट्र की सरकार की वो रिपोर्ट की आलोचना कर देते हैं, महाराष्ट्र सरकार अपनी रिपोर्ट पलट देती है। यहां पर आप देखें, नरेंद्र मोदी जी किसी भी पार्टी के क्रियाकलाप में कोई हस्तक्षेप नहीं कर रहे हैं। पार्टी की संगठनात्मक व्यवस्था के तहत जो कुछ भी पार्टी के अध्यक्ष राजनाथ सिंह जी निर्णय ले रहे हैं उसके अनुसार चल रहा है।
कांग्रेस के गुनाह दिखा के आपकी चादर पे लगे दाग तो नहीं धुलते ना। आप एक आदर्श पार्टी हैं और ये कहा जाता है कि हम वो करते हैं जो देश के लिए काम आना चाहिए। आजकल ऐसा क्यों हो रहा है कि पार्टी में सेक्रीफाइस कम होता जा रहा है, बलिदान क्यों कम होता जा रहा है?
यह कहना उचित नहीं है कि सेक्रीफाइस और बलिदान की भावना बिल्कुल समाप्त हो रही है। हमारे यहाँ अभी भी कार्यकर्ताओं की ऐसी लंबी फौज है जिसने कि पूरा अपना जीवन दिया है और कुछ प्राप्त करने की अपेक्षा नहीं की। हमारे यहाँ संगठनात्मक व्यवस्था में ऐसे पदाधिकारी हैं जिनके बारे में यह निर्धारित है कि वो कभी ना सांसद बनेंगे, ना विधायक बनेंगे, ना कोई सरकारी पद लेंगे। मेरे विचार से ऐसी व्यवस्था किसी भी दूसरे राजनीतिक दल के पास नहीं है।
सोनिया ने यही तो कहा कि नकाब बदलकर नरेंद्र मोदी, नाम उन्होंने नहीं लिया, उन्होंने कहा सिर्फ उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी दिखाई पड़ रही है और वो चेहरा बदल के आए हैं इस बार।
देखिए, नरेंद्र मोदी जी के संदर्भ में वह जो टिप्पणी कर रहे हैं, मेरा प्रश्न तो ये है कि आज नरेंद्र मोदी जी की सभाओं में जो रैलियाँ उमड़ रही हैं, रैली में जो भीड़ उमड़ रही है, जनमत सर्वेक्षण जो मीडिया के भिन्न भिन्न संस्थान दिखाए, दिखा रहे हैं, वहाँ से लेके और देश विदेश तक जिस प्रकार का अभूतपूर्व समर्थन है, समाज के भिन्न भिन्न तबकों के लोग उनके साथ आके खड़े हो रहे हैं। दिल्ली में उदित राज हो या बिहार में रामविलास पासवान, महाराष्ट्र में रामदास अठावले और तमिलनाडु में विजयकांत, सबके सब भारतीय जनता पार्टी के साथ नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनाने के लिए आ रहे हैं। चारों अपने अपने राज्यों में देश के भिन्न भिन्न अंचलों में बड़े स्थापित दलित नेता हैं, भिन्न भिन्न सामाजिक क्षेत्रों के लोग, सेना अध्यक्ष, पुलिस कमिश्नर, यहाँ तक कि ले, यहाँ से लेकर कि बड़े बड़े फिल्मी कलाकार से लेकर अन्य बहुत सारे लोग हमारे साथ आके जुड़ रहे हैं मोदी जी के साथ में। तो सोनिया जी जब यह प्रश्न उठा रही हैं तो वो एक प्रकार से पूरे समाज में जो व्यापक समर्थन मोदी जी को मिल रहा है उसका उपहास उड़ाने का प्रयास कर रही हैं।
अगर सारा समाज आपके संग जुड़ रहा है, जो नाम आपने गिनाए, जिन्होंने हमेशा बीजेपी को बुरा कहा और ब्राह्मणों को सबसे ज़्यादा बुरा कहा, उनको ही आज भारतीय जनता पार्टी अपने यहाँ रख रही है और ठाकुरवाद ज़्यादा आ रहा है, ये कहा जा रहा है। ब्राह्मण बहुत नाराज़ है और जिन्हें आप जोड़ रहे हैं वो लोग हैं जो हमेशा ब्राह्मणों का विरोध करते रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी कभी जात, बिरादरी, पंथ या मजहब के आधार के ऊपर न कोई राजनीति करती है और न कोई टिकटों का वितरण करती है। हमारी सोच उन राजनीतिक दलों की तरह नहीं है जो जाति के नारे देते हैं और उसके बाद पलट जाते हैं और अपना मौका पड़ने पे नारे ठीक उलट जाते हैं। जो किसी जमाने में तिलक तराजू और तलवार का नारा देते थे, आगे का शब्दों में नहीं बोलूंगा, वो असंसदीय है। और जब उनका राजनीतिक उद्देश्य सिद्ध होने की बात आई तो नारा क्या हो गया? ब्राह्मण शंख बजाएगा, हाथी बढ़ता जाएगा। तो यह प्रश्न तो दूसरों से पूछिए जो जाति, धर्म और पंथ की राजनीति करते हैं। इसलिए एक वास्तविक नए भारत का 21वीं सदी में जो स्वरूप होना चाहिए उसका प्रतिनिधित्व सिर्फ भारतीय जनता पार्टी करती है।
SUDHANSHU TRIVEDI का कहना है कि हम जात धर्म की राजनीति नहीं करते, लेकिन हकीकत तो ये है कि इस देश में धर्म जात की ही राजनीति होती है। ब्रेक के बाद SUDHANSHU TRIVEDI से जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से मायावती उन्हें नुकसान पहुँचा रही हैं, क्योंकि उन्होंने ब्राह्मणों को 20 टिकट दे दिए हैं। इस ब्रेक के बाद आप देख रहे हैं क्रॉस फायर। सुधांशु जी, आप कह रहे हैं धर्म और जाति की राजनीति नहीं है, लेकिन एक एक टिकट आने से पहले या देने से पहले एनालिसिस कराई जाती है और ये भी देखा जाता है कहाँ किसको लड़ाया जाए। सीधे तौर पर मायावती ने अब चुनौती दे दी है और उन्होंने 20 ब्राह्मणों को अपने यहाँ से लड़ाने की व्यवस्था कर दी है और ज़्यादातर ब्राह्मण उधर जा रहा है।
हम जाति धर्म के हिसाब से राजनीति नहीं करते। हम राष्ट्र के समक्ष जो चुनौतियाँ हैं, भ्रष्टाचार, महँगाई और कुशासन और राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर जो चुनौतियाँ हैं, चाहे वो सीमा के बाहर चीन और पाकिस्तान ने जो हमारी सीमा पर हरकत की हो या अंदर आतंकवाद की चुनौती हो, इनसे निपटने के लिए एक राष्ट्रवादी भावना के साथ सशक्त विकल्प सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी है। और मेरा मानना है कि चाहे वो समाज का उच्च वर्ग हो, मध्य वर्ग हो या निम्न वर्ग हो, और विशेषकर जो अधिक पढ़ा लिखा तबका है उसको तो और बेहतर समझ में आ रहा है कि क्या परिस्थितियाँ हैं, तो इस समय पूरा विश्वास है कि समाज के सभी वर्ग हमारे साथ आकर खड़े होंगे। इसीलिए हमारा जो लक्ष्य है वो है सबका साथ सबका विकास।
मिशन 272 पूरा कैसे होगा, समझ में नहीं आता। कांग्रेस बार बार कहती है कि घर संभलता नहीं, देश संभालने की बात करते हैं। ट्वीट करती हैं सुषमा स्वराज, आडवाणी जी नाराज़ हो जाते हैं, मुरली मनोहर नाराज़ हो जाते हैं, कलराज मिश्रा नाराज़ हैं। उन्नाव की सीट की हालत आपको दिख रही, श्रावस्ती की सीट की हालत आपको दिख रही है, ये बलिया तक की सीट की हालत आपको दिख रही, ये क्या है?
देखिए, हमारे यहाँ किसी प्रकार की कोई नाराजगी नहीं है। ये ठीक है कि जब स्पष्ट रूप से भाजपा सत्ता में आती हुई दिख रही है तो बहुत से लोगों की अपेक्षाएँ होती हैं। टिकट वितरण में यदि कुछ अपेक्षाएँ नहीं पूरी हुई तो तात्कालिक रूप से मन आहत होता है, परंतु उसके बाद सभी कार्यकर्ता एकजुट होकर लग जाते हैं और सब साथ में मिलकर जो मिशन 272 प्लस है, मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनाने का प्रयास, उसके साथ आ जाते हैं। हमारी स्थिति वो नहीं है कि कांग्रेस अध्यक्षा को अपने लोगों से या अपील करनी पड़े कि चुनाव लड़िए। एक और चीज हो रही है भारत के इतिहास में पहली बार, जिन लोगों को टिकट नहीं मिलता है वो पार्टी बदलकर दूसरी पार्टी में चले जाते हैं। यहां पहली बार हो रहा है कि दूसरी पार्टियों के टिकट छोड़कर, यानी मिला हुआ टिकट लोग वापस करके भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं। तीसरी बात, ऐसे बड़े-बड़े लोग जिनकी की अपनी समाज में एक शख्सियत है, सतपाल महाराज जैसा व्यक्ति आता है बगैर टिकट की अपेक्षा के, एमजे अकबर जैसा इतना बड़ा देश के पत्रकारों में से एक है, वो आते हैं बगैर टिकट की अपेक्षा के।
यही तो दर्द है। एक तरफ आप कहते हैं कांग्रेस मुक्त सरकार देनी है, दूसरी तरफ आप कांग्रेस के लोगों को अपने यहाँ ले लेते हैं, चाहे वो जगदम्बिका पाल हों या सतपाल महाराज हों, कि रामकृपाल सिंह को आप ले आते हैं, एन के सिंह को आप ले आते हैं, मुनीलाल चौबे आपसे नाराज हो जाते हैं। लाइन से सारे सिंह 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 सिंह। ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये आपका काडर नीचे से पूछ रहा है कि आखिर करना क्या है, किस दिशा में पार्टी जा रही है।
यह प्रश्न तो उन दलों से पूछा जाना चाहिए जिनके इतने बड़े-बड़े लोग हमारे साथ आ रहे हैं। लिब्राहन कमीशन की रिपोर्ट जब आई थी संसद में तो जगदम्बिका पाल जी का नाम उसमें कार सेवक के रूप में लिखा था। मैं तो कांग्रेस से पूछना चाहता हूँ कि क्या वो जगदम्बिका पाल यदि कार सेवक थे तो तो भाई वो दिल से हमारे साथ थे, कोई समस्या नहीं थी।
लेकिन पूरे
यदि वह कार सेवक नहीं थे और वो मानती है कि उसकी रिपोर्ट में यह बात गलत या बकवास लिखी है तो कांग्रेस को क्षमा मांगनी चाहिए कि उसी लिब्राहन कमीशन की रिपोर्ट के बेस पर उन्होंने भाजपा के नेताओं के बारे में जिस जिस प्रकार के आरोप लगाए उन सबको बकवास मान ले। दो में से एक बात तो आपको माननी पड़ेगी।
पूरे टाइम संसद के अंदर सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म अगर किया है तो जगदम्बिका पाल ने किया आप लोगों का। ये बात आपका कार्यकर्ता नहीं भूल पाता।
मैं तो उल्टी बात कह रहा हूँ कि या उत्तर या उत्तर कांग्रेस दे कि आपका इतना मुखर वक्ता जो आपके विचारों का इतना बड़ा प्रतिनिधि माना जाता था वो हमारी तरफ क्यों आ गया?
आप तो कह रहे हैं कि वो कार सेवक है।
अब ये भी उत्तर दे रहा हूँ क्यों आ गया। देखिए साहब, चुनाव का समय चल रहा है, हर पार्टी अपने अलग-अलग कारण से चुनाव मैदान में है। जहाँ कांग्रेस एक हारी हुई लड़ाई लड़ रही है, वो सिर्फ अपनी इज्जत बचाने के लिए चुनाव मैदान में है। तीसरे मोर्चे की जो तथाकथित पार्टियाँ हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश में सपा और बसपा शामिल हैं, ये सिर्फ अपनी अपनी जमीन बचाने के लिए चुनाव मैदान में है। कुछ नवोदित पार्टियाँ हैं, मैं उसी पे आ रहा हूँ, कुछ नवोदित पार्टियाँ हैं जो नई नई आई हैं राजनीति में, वो अपनी हैसियत बनाने के लिए चुनाव मैदान में है।
ग्यारह पार्टियाँ आपके खिलाफ हैं, ग्यारह पार्टियाँ,
सरकार बनाने के लिए कोई चुनाव मैदान में नहीं है। सरकार बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी चुनाव मैदान में है। और यह बात जिन जिन दलों के कार्यकर्ताओं को समझ में आ रही है तो वह हमें समर्थन दे रहे हैं, इसमें आश्चर्य की बात क्या है?
तो आप धर्मयुद्ध लड़ रहे हैं।
और यदि वो आकर हमारी नीति का विरोध करें या नीति के प्रति समर्थन न व्यक्त करें, अब जैसे आपने सतपाल महाराज की बात कही, उन्होंने आके क्या बोला अपने ज्वाइनिंग करते समय, पूरे मीडिया ने देखा कि हम भारत को जगत गुरु बनाना चाहते हैं। अरे यही आरोप हमारे ऊपर कांग्रेस और अन्य जो तथाकथित सेकुलर दल लगाते थे कि ये जगत गुरु बनाना तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की भाषा शैली है। भाई अगर वो हमारी भाषा शैली बोल रहे हैं, हमारे समर्थन में कर रहे हैं, तमाम लोग आ रहे हैं, तो इसमें हमें आपत्ति क्या है?
सोलहवीं लोकसभा का महाभारत चल रहा है, ये धर्म युद्ध है, तो फिर कौन धर्म की लड़ाई लड़ रहा है और कौन अधर्म की लड़ाई लड़ रहा है? कि अगर भ्रष्टाचारी आपके यहाँ भी हैं, टिकट दिए जाते हैं आपके यहाँ भी भ्रष्टाचारियों को और कांग्रेस में भी दिए जाते हैं। आप पार्टी कहती है इसी को बदलना है। आप सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ कमजोर कैंडिडेट क्यों उतारते हैं? स्मृति ईरानी और अजय अग्रवाल का अगर राजनीतिक करियर देखा जाए, लोकप्रियता देखी जाए, तो दोनों से कम नजर आती है।
आपकी नजर में स्मृति ईरानी और अजय अग्रवाल हल्के कैंडिडेट होंगे, परंतु भारतीय जनता पार्टी ने अपने हिसाब से एक प्रभावी उम्मीदवार दिया है। यह प्रश्न तो आप समाजवादी पार्टी से पूछिए, जिसने कि अमेठी रायबरेली में कैंडिडेट नहीं दिया, वहाँ तक तो चलता था, समर्थन घोषित कर दिया है कांग्रेस को।
आप कह रहे हैं अल्पसंख्यक हमारे साथ है, तो अल्पसंख्यकों को उत्तर प्रदेश में एक भी टिकट क्यों नहीं दिया जाता है? ये मुसलमान पूछ रहा है कि कितने बड़े नेता आप लड़ा रहे हैं गुजरात के अंदर, यूपी में एक सिख को टिकट नहीं है, एक मुसलमान को टिकट नहीं है, एक क्रिश्चियन को टिकट नहीं है।
हमने मुस्लिम समुदाय को टिकट दिए हैं, बिहार में दिए हैं, जम्मू कश्मीर में दिए हैं, अन्य जगहों पे दिए हैं। हाँ, उत्तर प्रदेश में यदि नहीं है तो मैं यह आह्वान करना चाहूंगा मुस्लिम समुदाय से कि वह एक बार भारतीय जनता पार्टी पर विश्वास करें, वह हमें समर्थन दें, सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में आएँ, तो हम यह प्रूफ कर देंगे कि पिछले सड़सठ वर्षों में जो कुछ उनके साथ हुआ है, जिस दुर्दशा का बयान सच्चर कमेटी और रंगनाथ मिश्रा कमेटी की रिपोर्ट करती है, वह हालात बदल जाएँगे। गोवा एक ऐसा राज्य है जहाँ रोमन कैथोलिक क्रिश्चियन बहुसंख्यक में है, पर वहाँ हमारी दोबारा सरकार आ रही है, हमारे कई मंत्री हैं, हमारा उप मुख्यमंत्री समुदाय का है, और इसी प्रकार से पंजाब में है। जैसा विश्वास पंजाब में सिखों ने और गोवा में रोमन कैथोलिक क्रिश्चियंस ने दिया है, मैं यह अनुरोध करूँगा कि एक बार मुस्लिम समुदाय भी उसी दिशा में विचार करके देखे तो उनको एक, एक बदला हुआ भारत, एक बदला हुआ समाज नजर आएगा।
साबिर अली का आना और जाना, मुतालिक का आना और जाना, ये कौन सी दूरंदेशी थी?
उस विषय में संबंधित राज्य इकाइयों की संस्तुति के आधार पर वह निर्णय हुआ था और एक निर्णय तो केवल राज्य सरकार के स्तर पर हुआ था और वह विषय पर सदस्यता निरस्त कर दी गई है, तो वह विषय समाप्त हो चुका है।
जसवंत सिंह का जाना कितना दर्द देता है और क्यों नहीं राजस्थान की इकाई को ये समझ आया कि हमारे बुजुर्ग नेता।
देखिए, जसवंत सिंह जी पार्टी के बहुत ही वरिष्ठ नेता, जिनका भारतीय जनता पार्टी में अप्रतिम योगदान रहा और इतना ही नहीं, एनडीए के शासनकाल के दौरान विदेश मंत्री और वित्त मंत्री के रूप में अमेरिका और अन्य देशों के साथ भारत की स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप बनाने में उन्होंने बहुत भारी योगदान दिया। वो उस पीढ़ी का प्रतिनिधित्व करते थे जो कभी सोचती भी नहीं थी कि हम सरकार में आएँगे, विधायक या सांसद बनेंगे। उनके इस योगदान को केवल एक टिकट पर तौलना उचित नहीं है। वो भारतीय जनता पार्टी में सांसद विधायक ही नहीं रहे, विदेश मंत्री रहे, वित्त मंत्री रहे, लोक में राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष रहे, पार्टी के उपाध्यक्ष रहे, यानी अध्यक्ष और प्रधानमंत्री छोड़कर सभी पदों पर रहे।
फिर अपना योद्धा क्यों गंवाया आपने?
उनके बेटे को दो दो बार सांसद का टिकट दिया गया। वर्तमान में भी वो राजस्थान विधानसभा में एमएलए हैं और भाजपा के इतिहास में एकमात्र ऐसा अवसर आया जब पिता पुत्र दोनों को सांसद का टिकट दिया गया तो श्री जसवंत सिंह जी को दिया गया। तो इस कारण से इतना होने के बाद यह कहना कि पार्टी ने उनके साथ न्याय नहीं किया है, यह थोड़ा उचित नहीं है।
कहा जा रहा है कि लखनऊ अटल जी की भूमि है, अटल जी की भूमि के ऊपर भी टिकट बदल दिया गया। लालजी टंडन आज वहाँ से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, अध्यक्ष आपके चुनाव लड़ रहे हैं। वहाँ का ब्राह्मण वोटर बहुत नाराज है।
देखिए, जब लखनऊ में राजनाथ सिंह जी आए तो उन्होंने अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बात स्पष्ट की थी कि कुछ महीने पहले स्वयं श्री लालजी टंडन ने यह आग्रह किया था कि राजनाथ सिंह जी आकर लखनऊ से लड़ें और आज आप देख रहे हैं राजनाथ जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लालजी टंडन जी पूरे ही उसके साथ प्रचार कर रहे हैं उनका, वो उनके चुनाव के प्रभारी हैं, तो वो किसी भी प्रकार के मतभेद की बात उचित नहीं है। जहाँ तक आप किसी वर्ग की बात कर रहे हैं, ब्राह्मण वर्ग या किसी अन्य वर्ग, हमारा मानना है कि अटल जी जिस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे हों, लखनऊ का क्षेत्र बड़े अति विशिष्ट महानुभावों को संसद में भेजने का क्षेत्र रहा है। तो मेरा मानना है कि उस संसदीय क्षेत्र के मतदाता बहुत जागरूक और बहुत विवेकशील हैं। राष्ट्र का हित किसमें है और क्षेत्र का हित किसमें है, इसको वो भली भांति समझते हैं और अपनी परंपरा के अनुरूप ही वह इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री राजनाथ सिंह जी को शानदार बहुमत से विजयी बनाकर भेजेंगे, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है।
अगर राजनाथ जी आएँगे तो रोड मैप क्या होगा, लखनऊ का विकास कैसे होगा? क्योंकि रीता बहुगुणा बार बार कहती हैं कि हमेशा 91 से लेके आज तक आप ही का वहां पर हमेशा सांसद रहा, मेयर आपका रहा, लेकिन इसके बावजूद भी लखनऊ के संग न्याय नहीं हुआ।
देखिए, अगर ये कहा जाए कि लखनऊ के संग न्याय नहीं हुआ तो यह उचित नहीं है। लखनऊ के हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कब बना? भाजपा के शासनकाल में बना। मैं स्वयं लखनऊ का रहने वाला हूं, मैं आपको बता सकता हूं, मवैया के पुल से लेकर निशातगंज के पुल तक, रैदास के फ्लाईओवर से लेके और गोमती नगर के तमाम फ्लाईओवर्स तक, ये किस कालखंड में बने थे? कन्वेंशन सेंटर जो कि गौतम बुद्ध पार्क के सामने मेडिकल कॉलेज में बना हुआ है, इतना शानदार कन्वेंशन सेंटर कभी लखनऊ में था?
मेडिकल कॉलेज,
ये किस कालखंड में बना? उसी में बना। इसीलिए राजनाथ जी ने यह बात कही है कि अटल जी के मन में एक बहुत बड़ा स्वप्न था, बहुत सारी परिकल्पना थी करने की, जो कुछ हो पाई कुछ नहीं हो पाई परिस्थितियों के चलते। उस पूरे स्वप्न को साकार करना है। इक्कीसवीं सदी का लखनऊ कैसे होगा उसको प्रकट करेंगे। और रीता बहुगुणा जी से तो मैं पूछना चाहता हूं, अगर उनकी बात यह सत्य मानी जाए तो छाछठ साल से अमेठी रायबरेली में गांधी परिवार की नुमाइंदगी है और जिसमें से छप्पन साल केंद्र में उन्होंने शासन किया है, चालीस साल उत्तर प्रदेश में कंटिन्यूअस शासन किया है, तो अमेठी रायबरेली तो मुंबई बन जाना चाहिए था, लंदन और पेरिस बन जाना चाहिए था, उसका क्या हुआ?
यूपीए का कुनबा तो बढ़ गया, लेकिन एनडीए का कुनबा घट गया और 11 पार्टियां आपके खिलाफ खड़ी हैं। मायावती, ममता बनर्जी और तमिलनाडु से जयललिता, इन्हें आप कैसे मनाएंगे? अगर दो सौ बहत्तर आपकी नहीं आती हैं, आप आसपास आते हैं, तो ये आपसे जुड़ेंगे या नहीं?
जिस प्रकार का जन समर्थन भाजपा और नरेंद्र मोदी जी के समर्थन में दिख रहा है, जिस प्रकार की भीड़ रैलियों में उमड़ रही है और जिस प्रकार के जनमत सर्वेक्षण दिखा रहे हैं, हमारा पूरा विश्वास है कि चुनाव का दिन आते आते पिछले कुछ वर्षों में इस देश की जनता ने जिस जिस प्रदेश में जिसको दिया है निर्णायक जनादेश दिया है। उत्तर प्रदेश में भी पिछले दो बार से निर्णायक जनादेश आया, जो कि सबसे अस्थिर माना जाता था कि साहब खंडित जनादेश आएगा। बिहार में निर्णायक जनादेश आया है। अभी आपने देखा चार राज्यों में, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, जो भी दिया है निर्णायक जनादेश दिया है। और इसलिए हमें पूरा विश्वास है इस लोकसभा चुनाव में भी देश की जनता एक निर्णायक जनादेश देगी श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की एक मजबूत सरकार बनाने के लिए, जो विकास भी कर सके और भारत के स्वाभिमान को भी अंतर्राष्ट्रीय धरातल पर प्रभावी ढंग से रख सके।
आपको लग रहा है दो सौ बहत्तर आ रही हैं।
हमारा मानना है कि चुनाव के तिथि आते आते जनता का जनमानस भाजपा के पक्ष में निर्णायक रूप से घूम चुका होगा और हम दो सौ बहत्तर का आंकड़ा पार करेंगे।
SUDHANSHU TRIVEDI का आत्मविश्वास ये कह रहा है कि इस बार हर हाल में मोदी सरकार होगी, लेकिन बार-बार सभी पार्टियां ये कह रही हैं कि आने वाले टाइम में एक खंडित जनादेश होगा। देखते हैं आने वाला वक्त किसको क्या देता है, लेकिन इतना तय है कि इस बार का चुनाव सीधे तौर पर नरेंद्र मोदी के नाम पर लड़ा जा रहा है। अब देखना है क्या नरेंद्र मोदी सब पर भारी पड़ते हैं या फिर 11 पार्टियां मिलकर कोई नई सरकार बनाती हैं। आज क्रॉस फायर में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें SADHNA NEWS के साथ। नमस्कार।